हेलो, नमस्कार मित्रों, Rushi Chintan Channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का चैप्टर है अपने ब्राह्मण एवं संत को जिंदा कीजिए। देवी भाइयों, हमारे साथ गायत्री मंत्र बोलिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अपने ब्राह्मण एवं संत को जिंदा कीजिए। आप में से अधिकांश व्यक्ति सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ था परंतु व्याख्यान क्यों नहीं दिया, विशेष कारणवश व्याख्यान न दे सका। बेटे, मैं अपने जीवन भर प्रयोग करता रहा हूँ। कौन कौन से प्रयोग किए हैं? पहले ब्राह्मण बनने का प्रयोग किया कि ब्राह्मणत्व में क्या क्या चमत्कार हो सकते हैं। मैंने उस अपने जीवन में धारण करके देखा है और पाया है कि उसमें सफलताएं भी है तथा चमत्कार भी है। ब्राह्मण जीवन किसे कहते हैं? किफायतशाली जीवन को कहते हैं। ब्राह्मण उसे कहते हैं जो अपने खर्च कम से कम में चला सकता हो तथा अधिक से अधिक अपना धन, अकल, मेहनत समाज में लगा सकता है, जिससे उनके जीवन का लक्ष्य समाज का लक्ष्य पूरा होता हो। जिस आदमी के पास कुछ बचता है नहीं है, वह समाज को क्या देगा? हमें यह कहना होगा कि आध्यात्मिकवादी बनने के लिए किफायतशाली बनना होगा, ब्राह्मण बनना होगा। हमने उसका प्रयोग किया है तथा लाभ पाया है। हमने अपना खाने पीने तथा रहने का ढंग ब्राह्मण को रखा है। अपने जमीन के बाबत जो कुछ हमें मिला था उसे गायत्री तपोभूमि के लिए दान कर दिया। मैंने अपनी पत्नी से पेशवा ब्राह्मण की उपमा देते हुए कहा कि आपको भी यह जीवन जीना चाहिए। पेशवा के राम टांक ने अपने गुरु की पत्नी के आदेश पर सब कुछ दे दिया था। उन्होंने भी अपने सारे गहने गायत्री तपोभूमि के लिए लगा दिए। पैसों की दृष्टि से हम खाली हाथ हो गए, परंतु शक्ति बहुत मिल गई।
मित्रों, धन की और बल की शक्ति नहीं होती है, वह ब्राह्मणत्व की शक्ति होती है। यह मैं अपनो यकीन दिला सकता हूँ, मैं ब्राह्मण था और अब भी ब्राह्मण हूँ। जो कुछ भी आप देख रहे हैं ये ब्राह्मणत्व का चमत्कार है। इस दुनिया में मित्रों एक ही बिरादरी रह गई है जिसका नाम बनिया है, बाकी सारी बिरादरी मर गई है, एक ही जिंदा है, वह है बनिया। सारे के सारे क्षेत्र में बनिया ही बनिया छाया है, ब्राह्मण कहीं नहीं, परंतु हम ब्राह्मण है। इस हम पर हमें गर्व है तथा संतोष है। अगर कोई अपने हो ब्राह्मण बना सकता हो, अपने खर्च और लागत को कम कर सकता हो तथा नियत में ब्राह्मणत्व है तो हम प्रसन्नता होगी। परंतु आपकी नियत में जो चांडाल बसा हुआ है, आदमी को गरीब भी होना पड़ेगा। यह हमने ब्राह्मण का प्रयोग करके देखा है। दूसरा वाला प्रयोग हमें किया साधु का, जिसका नाम तपस्वी है। हमने अपने सारे छिद्रों को बंद कर दिया। यह दूसरा कदम है। कांटे पर चलने वाले का नाम तपस्वी नहीं है, ठंडे पानी के नहाने वाले का नाम तपस्वी नहीं है। उस आदमी का नाम साधु और तपस्वी है जिसने अपने आप का तपाया, उसका नाम तपस्वी है, उसका नाम साधु है। हमने अपने आप को तपाया है। अकल की दृष्टि से आदमी से ज्यादा बेईमान बहुरूपिया कोई नहीं है। हमने अपनी अकल को ठीक कर दिया है। आप भी मारे झंडों से अपनी अकल को ठीक करें। हमने अपनी हर चीज को तपाया, भीतर वाले हिस्से को भी तपाया। हमने अपने मन को, बुद्धि को तपाया है। हाँ, पर आपकी बुद्धि तो ऐसी चांडाल है, ऐसी पिशाचितनी है कि क्या कहे। किसी के जिंदगी की समस्या हो हल करने का सवाल था तो आपकी अकल, आपकी बुद्धि ने ऐसी मक्कारी की, क्यों क्या कहना। पैसा से लेकर समय तक हमने केवल समाज के लिए खर्च किया। यह कसा हुआ जीवन हमारा तपस्वी का जीवन है। मंत्रों में शक्ति है, गलत बात नहीं है। देवताओं में भी शक्ति है, ये भी गलत नहीं है। किंतु अगर कोई आदमी तपस्वी है तो वह हर काम को कर सकता है।
अपने अनुष्ठान काल में हमने किसी से बात नहीं की, कोई भी अन्य चीज नहीं खाए, जो कि रोटी एवं छाछ, बस यही दो चीज हमें खाते रहे। जैसे हमने अनुष्ठान खत्म किया कि एक व्यक्ति आए जो नकली रेशम बनाते थे। उन्हें कहा कि हम आपको गुरु बनाएंगे। उन्होंने सवा रुपये हमारे हाथ पर रखा। इस पर हमने सोचा कि तब तो हम ब्राह्मण नहीं हो सकते हैं, हम मजदूर हैं। उन्होंने कहा कि ब्राह्मण को लेना चाहिए। ये आज से लगभग पच्चीस चालीस साल का पहले सन उन्नीस सौ पिस्तालीस छत्तालीस की बात है। उस सज्जन को लेकर हम बाजार गए। उस जमाने में ठंडी में बिछाने के लिए पुराने कपड़े तथा रुई की हाथ से बनी दरिया दो रुपये में मिलती ही। उससे वही चीज खरीद कर जरूरतमंदों में बांट दी, पर अपने लिए हम हमने उसे स्वीकार नहीं किया। हमारी अकल एवं जो भी चीज हमारे पास भी उसे हम हमेशा बांटते चले गए। उस आदमी ने कुछ दिनों के बाद हमारे पास दो सौ रुपये भेजे। हमने उस गायत्री तपोभूमि के मंदिर बनाने में लगा दिया। यह वह पहला आदमी था जिसने हमें पैसा भेजा था। यह घटनाएं सुना रहा हूँ मैं आपको अपनी तपस्वी जीवन की। इसी तरफ हमारे सारे कार्य होने चले गए, कोई काम हमारा रुका नहीं। एक प्रयोग वाणी के संयम का हम सुनाते हैं आपको। हम चाहते थे कि हम मौन धारण कर ले तथा वेखरी वाणी का प्रयोग कम करें। हमने जितना व्याख्यान दिया है दुनिया में शायद कि ही किसी व्यक्ति ने व्याख्यान दिए होंगे। हमारे व्याख्यान में लोगों में कायाकल्प हो गई, जैसे रामकृष्ण परमहंस के व्याख्यान से हुआ था। लेकिन जो लोग रीछ का तमाशा, रीछ का व्याख्यान सुनने आए, उनको कोई फायदा नहीं हुआ। जिस लोगों को हम व्याख्यान देते हैं उसे सूंघ कर जब देखते हैं, चक्कर के देखते हैं कि आदमी कैसा है, घटिया है या वजनदार, तो वे हमें छोटे छोटे आदमी, घटिया आदमी दिखाई पड़ते हैं। हम जम वजनदार आदमी दिखाई नहीं पड़ते। वजनदार आदमी माने सिद्धांतों के आदमी, सिद्धांतों को सुनने वाले, मानने वाले, उस पर चलने वाले, सिद्धांतों को जीवन में उतारने वाले कोई नहीं दिखाई पड़ते। लोगों पर गुस्सा न करके अपने पर गुस्सा न करो तो क्या करूं? आपको मालूम है, जब आदमी मर मरने तो होते हैं तो बहुत से आदमी मिलते आते हैं, बहुत सी शक्ति खर्च होती है। कोई कहता है ताऊ जी अच्छे हैं, कोई कहता है कि हम आशीर्वाद दे दीजिए। उससे बातें करने में बहुत शक्ति खर्च होती है।
उसमें भीतर शक्ति बेहद खर्च होती है। इसलिए हमने विचार किया है कि हम मिलना बंद कर देंगे। हम अपनी वैखरी वाणी को दूसरे का काम में खर्च करेंगे। वैखरी वाणी कम हो जाएगी, तब पश्यंती वाणी माध्यमा वाणी को उपयोग करेंगे ताकि हम ज़्यादा काम कर सके। बिना बातचीत किए ही ज़्यादा काम कर सकते हैं तथा वातावरण को गर्म कर सकते हैं। बेटे अरविंद घोष ने महर्षि रमन के इस प्रकार का प्रयोग किया था और सारा हिंदुस्तान गर्म हो गया था। वैखरी वाणी में माध्यम से अनावश्यक शक्तियों खर्च हो, होती चली जाती है। इसलिए मैंने विचार किया कि अब उसका खर्च कम करेंगे। भगवान की शक्ति बहुत है। अब के बार मैंने प्रयोग किया, अब बोलने और बात कम करना चाहूँगा। इस काम में समय को कम खर्च करता जाऊंगा और लोगों में बातें कम करना जाऊंगा। कारण अधिकांश लोग अपनी राम कहानी लेकर आते हैं। अनावश्यक भीड़ आ जाती है और कहती है कि हमारा मन नहीं लगता, ध्यान नहीं लगता, बेकार की बातें लोग करते हैं। यह नहीं कि मतलब की बातें करते हैं। बेकार की बातें करने में अब हम समय खर्च नहीं करेंगे। वाणी से बात नहीं होगी तो क्या आप निष्क्रिय हो जाएंगे? नहीं हमें बेटा, नहीं बेटे, हमने ब्राह्मण के बाद संत के रूप में कदम बढ़ाया है। संत उसे कहते हैं जिसका मन करुणा से बलबला हुआ हुआ होता है, जो दाढ़ी बढ़ा लेता है, रंगा हुआ कपड़ा पहन लेता है, ध्यान कर लेता है, उस संत नहीं कहते। करुणा में बड़ा हुआ व्यक्ति ही संत कहलाता है। जब तक हमें है तब तक हम समाज के लिए काम करते रहेंगे। एक हमारा पाउच है, उसके कभी सुखाएगा नहीं। जो पसीने से लथपथ हो गए हैं, थक गए हैं, हमारे प्याऊ पानी हमारी तपस्या में उसे उनको देते रहेंगे, उन्हें हरा भरा बनाए रखेंगे। आप सब लोग हमारे पाऊ से पानी पी सकते हैं। ब्राह्मण संत का जीवन चलता रहेगा। हम प्याऊ बंद नहीं कर सकते हैं। हम एक चिकित्सालय डिस्पेंसरी खोला है। जो भी दुखी हमारे पास आए उसने उसे छाती से लगाया, उसकी बीमारी का दुख का बराबर ख्याल रखा है। संत का काम भाव संवेदना का है। हम अपने बच्चे को खिलाना है, बच्चे को देखभाल करनी है, बच्चे को गुब्बारा बांटना है, बच्चों के चेहरे पर मुस्कुराहट देखनी है। यह चित्र देखकर हमको खुशी होगी। हम बच्चों के स्कूल चलाते हैं, उसका मतलब क्या है? हमारा इस्तेमाल चलता है, डिस्परी चलते हैं, प्याऊजी चलने का से क्या मतलब है? ये आध्यात्मिक बात है या संत की बातें हैं? तो क्या आप संत की दुकान बंद कर देंगे? नहीं, बंद नहीं करेंगे। जब तक हम जिंदा है आगे भी चलता रहेगा। आप लोगों को हमने कई बार कहा है, हजार बार कहा है कि आपकी जो समस्याएं है उसे आप लेकर देवे। आप आधा घंटे के भगवान का नाम नहीं ले सकते। आप कहते हैं कि हम आपके रास्ते पर चल सकते हैं। बेकार ही बात मत कीजिए। तराजू हमारे पास है, हम मानते हैं हमारा भगवान जानता है कि आप क्या है, इसलिए हमने इस बारे में यह कहना शुरू कर दिया है कि आप हमारा समय नष्ट करने के बजाय लिख कर दे जाए। आप वहाँ न ध्यान करने आते हैं, न पूजा करने आते हैं, न मतलब की बात करने आते हैं, केवल घूमने आते हैं, किराया खर्च करते हैं। आप हमें बेशक बेअकल समझते हैं, हम आपकी नस नस जानते हैं, इसलिए हमने विखरी वाणी से बोलना बंद कर दिया है। हमारे गुरु हमसे विखरी वाणी से नहीं बोलते, पश्यंती वाणी से बोलते, परावाणी से बोलते। आपकी बातों को हमने सुन लिया है और कहा है कि बेकार की राम कहानी कहकर हमारा समय क्यों खराब करते हैं। हमें राम कहानी से क्या मतलब है? आप मतलब की बात कहिए। साथियों, हमारे मौन धारण करने का एक और कारण है। आप यह मत सोचिए कि मैं अपना प्याऊ बंद करने जा रहा हूँ। हमें बच्चे को खिलाने का शौक है, हमें बच्चों का प्यार करना, उन्हें दोबारा देना बहुत प्यारा लगता है। स्वयं घोड़ा बन जाना तथा बच्चों को पेट पर बैठा लेना तथा घुमाना बहुत प्यारा लगता है। हम जो भी सहायता आपकी कर सकते हैं वह अवश्य करेंगे, परंतु आपको भी स्वयं में स्वतंत्रता पैदा करनी होगी। हमने कहा है कि आप उपासना करें, जप करिए, ताकि आपको उस समय परा एवं पश्यंती वाणी से दिशा दे सको। अन्यथा मैं अपने मौन की शक्ति प्रेषित करूंगा और आपको नुकसान होगा।
मेरे गुरु ने व्याख्या देने का कार्य बंद हो गया तो क्या उनकी शक्ति कम हो गई? हम नहीं बोल रहे, हमारा गुरु बोल रहा है। आप भी उनकी शक्ति से बोलेंगे। pragnapuran जब आप पढ़ेंगे और लोगों को सुनाएंगे तब वह आपकी वाणी में नहीं बल्कि मेरे गुरु की वाणी में होगा, जिसमें अधिक ताकत होगी। आपकी वाणी में कोई ताकत नहीं होगी। आप ऐसे ही बकवास करते रहेंगे, हम मौन हो जाएंगे तो हमारी शक्ति बढ़ जाएगी, हमारी परा एवं पश्यंती वाणी की ताकत बढ़ जाएगी। आप मेरी उस वाणी को सुनेंगे तो आपको आंखों में पानी आएगा, भाव संवेदना जगेगी, उससे हम आपकी सहायता ज्यादा कर सकेंगे। आप क्या सोचते हैं कि आप लोगों के ऊपर हमारा कोई असर नहीं पड़ता? यह हमारा मौन ब्राह्मण तत्व है, यह तपस्वी की वाणी है। हमने सेवा करने में संत की प्रवृत्ति को जिंदा रखा है कि हम समाज की सेवा करेंगे। आज व्यक्ति की सेवा ज्यादा है, समाज की सेवा गौण हो गई है। हमारे मरने के बाद आप देखेंगे कि गुरु जी के मरने के बाद उनका समय, दान, श्रम किसी काम में खर्च होगा है। हमारी शक्ति एवं सामर्थ्य बच्चों को खिलाने में, अस्पताल खोलने कर मरीजों को सेवा में खर्च हुई है। हमने अभी तक समाज को चालीस प्रतिशत दिया है और लोगों को दुखियारे को पाँच प्रतिशत दिया है। हम हमारा मन है कि हमको हिस्सा बढ़ाया जा सके। जब हम मौन धारण कर लेंगे तो हमारा ब्राह्मण और जाग जाएगा। उस समय हम व्यक्तियों के भी ज्यादा सेवा कर सकेंगे, ठोस सेवा कर सकेंगे। अभी तक हमारी सहानुभूति का अंश ज्यादा रहा है, सेवा का हिस्सा कम रहा है। हमने सहानुभूति दी है तथा पाई है। हाँ, अगर हमने किसी की एक किलोग्राम सेवा की है और उसने 500 ग्राम सहानुभूति भी है, उस समय हम साधन संपन्न एवं समर्थन है। पर अगले दिनों जब जीवात्मा को हम और ऊपर उठा लेंगे तब हम अधिक सेवा कर सकेंगे। आपके लिए हमने कुछ दिया है या नहीं, उसका सबूत देखना हो तो दृष्टि पसार कर कर देखिए कि कुछ हुआ है, तो आप पाएंगे कि इस कारण से यह पचास लाख आदमी हमसे जुड़े है, अन्यथा उसने आदमी कहाँ से आते हैं। इस हमें कहाँ कहते हैं कि कुछ नहीं हुआ। पचास लाख आदमी हमारे एक इशारे पर खड़े हो सकते हैं। इसने शक्तिपीठ कहाँ से बन गई? पचास लाख मुठिया पचास लाख लोगों को एक घंटे का समाधान कुछ मायने रखता है। हम अपने ब्राह्मण को फिर जिंदा रखेंगे। संत दानी होता है, आदमी को दानी बनने के लिए संत बनना होगा। हम ब्राह्मण और संत का पुण्य जिंदा करेंगे। ब्राह्मण जमा करता है, संत उसे खर्च कर देता है। हमने निश्चय किया है कि विचार किया है कि जिंदगी के इस आखिरी क्षणों में अपने ब्राह्मण एवं संत को साधक कर सबके लिए एक मिसाल स्थापित कर दूं। क्या हम जिंदगी भर अपने बीबी बच्चों को ही खिलाते रहेंगे जिस पर मनुष्य का भविष्य टिका है? क्या उसने के लिए कुछ नहीं कर सकेंगे? अपने के लिए अधिक, समाज के लिए इतना काम, यह कैसा होगा? मेरे गुरु ने दुखियाओं की सेवा, समाज की सेवा कम की है, परंतु उसके सारे विश्व को हिला दिया है। दूसरों के दुखों को देखकर यह सोचते हैं कि इसके लिए हम क्या करें। इस समय मैं रो पड़ता हूँ तथा उस सहायता के लिए बिना मेरा मन ही नहीं मानता। यह क्रम चलेगा, परंतु एक काम और है इंसान को ऊंचा उठाने का। हम सोचते हैं कि और यदि यह काम भी दिया किया होता तो मजा आ जाता। आप जितने लोग बैठे हैं, अगर आपको हम फुटबॉल की तरह ऊंचे उठा दिए होते तो मजा आ जाता। आप लोगों को उछाल दे तो आप में से हर एक आदमी हनुमान, ऋषि विवेकानंद दिखाई पड़ेगा। आप लोगों में से एक भी आदमी ऐसा नहीं है जो रेवादास की तुलना में गरीब हो, परंतु आप इतने भारी है कि आपके सेल्स काम नहीं कर रहे, आपका हाथ उठ नहीं पा रहे। मानसिक दृष्टि से एक एक बेड़िया इतनी भारी है जैसे हजार मन की हो। ऐसे में आपको कैसे उठाओ? आपको बेड़ियाओं को मैं काटूंगा क्यों? हमारे बाद उन बच्चों का खिलाने वाला, नर्सिंग होम चलाने वाला कहाँ से लाएंगे? यह अस्पताल बंद हो जाए पर आपके अनुभव के बिना उनका ऑपरेशन कौन करेगा? इंसान को उठाया नहीं जा सको तो कैसा बात कैसे बनेगी? इस काम के लिए हम समय लगना चाहते। सवाल हमारे समय का है। आप तो केवल पूजा के पीछे पड़ते हैं, देव देवी के पीछे लगे हैं कि मनोकामना पूरी हो जाए। किसी दिन मेरे दिमाग में गुस्सा आ गया तो पूजा को ही बंद कर दूंगा और कहूंगा कि किसी के पीछे पड़ा है, पूजा के चक्कर में पड़ा है। पूजा से आज्ञा चक्र जगेगी। सुन लेना, एक दिन में पूजा तो गालियां दूंगा। यदि यही रटता रहा कि सब कुछ पूजा में मिल जाएगा और यही समझ रहा है कि माला घुमाने को पूजा कहते, देवी देवता को पकड़ने का नाम पूजा है। अज्ञानी लोग, भ्रमित लोग मनुष्य को दबाने तथा चक्कर में डालने के नाम को पूजा कहते। देवी देवताओं को पकड़ने के लिए, मनोकामना पूर्ण करने के लिए जो अपने पूजा का स्वरूप बना रखा है वह बहुत ही घटिया रूप है। पूजा ऐसी नहीं हो सकती है, ध्यान ऐसा नहीं हो सकता जैसा कि आप लोगों ने समझ रखा है कि अगरबत्तियां चढ़ाएगी, चावल बढ़ाएगी, शक्कर की गोली चढ़ाएगी और मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। इतना घटिया आध्यात्म नहीं हो सकता जैसा कि आप लोगों ने सोच रखा है। आपकी पूजा घटिया, आपके देवता घटिया, सब घटिया है, उसको समझना चाहिए। हर रोज चिट्ठियां आती है, हर शाखाओं में मार काट मार काट मुझे मैनेजर बनाए, इस मैनेजर को निकालिए। हमने शाखा तथा शक्तिपीठ इसलिए नहीं बनाई है, देवता को इसलिए नहीं बैठाया जा था कि लोगों को अहंकार बढ़े। हमने ट्रस्टी इसलिए नहीं बनाया था कि हमें बर्बाद करो। हमने स्वयं गलती की इस लोगों को मालिक ट्रस्टी बनाकर उनके अहंकार एवं स्वार्थपरायणता को आगे बढ़ाकर जब पंचायत समिति में जिस प्रकार का झगड़ा होते हैं, इस इसे हमारे शक्तिपीठ में भी हर जगह चांडालपन है। हम क्या दिखता नहीं। क्या हमने शक्तिपीठ इसलिए बनाई थी, पूजा इसलिए प्रारंभ की थी, इसलिए एक संगठन बनाया था कि आप लोग अहंकारी बन जाए और आपस में ही एक दूसरे को टांग खिंचाई कीजिए। आप ऐसी पूजा को बंद कीजिए, पूजा मत कीजिए, यह घटियापन बंद कीजिए। आप नास्तिक हो जाए भले ही, पर आप इसी तरह के संगठन बनाया बंद कर दीजिए। आप शक्तिपीठ का बनाना बंद कर दीजिए। यहाँ हम एक बात अवश्य करेंगे कि आप आध्यात्मिक के मौलिक सिद्धांतों को समझिए, पूजा के पीछे हटाकर आध्यात्मिकता के मौलिकता सिद्धांतों को समझिए। आप यह मत सोचिए कि गुरुजी ने चौबीस चौबीस लाख का जप किया था। नहीं, हम और 24 लाख के जप करने वाले का नाम बता सकते हैं जो आज बिल्कुल खोली एवं छुंछ है। जप करने वाले कुछ न कुछ नहीं कर सकते। हम ब्राह्मण की शक्ति, संत की शक्ति जगाना चाहते। आप राम का नाम ले या न ले, जप अब तो मैं यहाँ तक कहता हूँ कि जब माला जप करे या न करे, एक माला जप करे या इक्यासी माला जप करे, परंतु मुख्य बात यह है कि आप अपने ब्राह्मण तत्व को जगाइए। प्याऊ को कौन चलाएगा? हनुमान चालीसा पाठ करने वालों ने कितना का भला किया? ब्राह्मणों के भला किया है, संतों के लिए भला किया है। ब्राह्मणों की वाणी में, संतों की तपस्या में बल होता है। आपको इसी प्रकार की कोई मिल जाए तो आप नास्तिक को पाएंगे। आप पूजा का महत्व बढ़ाइए। आध्यात्मिक इन लोगों के द्वारा ही टिका हुआ है। अपने पास बैंक में धन जमा नहीं है तो चेक कैसे काट सकते हैं? आपके बैंक में पूंजी होनी चाहिए, पहले जमा हो तो कीजिए। कुछ केवल पूजा से ही काम चलने वाला नहीं है। हमारी सबसे बड़ी पूजा समाज की सेवा है। हमने लाखों आदमियों की ही नहीं वरन सारे विश्व की सेवा की है। हमने अपनी अकल, दान, अनुष्ठान, वर्चस्व सभी इसमें लगाया है। हमने खेती करने वालों, मकान बनाने वालों को देखा है कि सेवा के नाम पर न गण्य है। आप अकेले चले, हमारे गुरु अकेले चले हैं, हमें अकेले चलते हैं, आप भी अकेले चलिए। संगठन में फेर में मत पड़िए। आपको बोलना नहीं आता है, आप कहते हैं कि व्याख्यान सिखा दीजिए। आप है कौन, हमें बतलाइए भाषण में क्या होगा। आप हमारी बात मानिए। आपको बोलना नहीं आता है तो हम क्या करें? आप पोस्टमैन का काम करिए, हम बोलना सिखा देंगे। लड़कियों को सिखा दिया था, महाराज जी हमें भी बोलना सिखा दीजिए। आप त्याग करने तो हमें बतलाइए। जवाहरलाल नेहरू एवं शास्त्री जी को गांधी जी ने खादी बेचने का कहा था। वे घर घर जाकर खादी बेचते थे, घर घर धकेल गाड़ी लेकर जाते थे तथा लोग से कहते हैं कि आप खादी पहनिए, तो क्या वो खादी बेचते थे? हाँ बेटे, खादी बेचते थे। आप अपने आप का निचोड़िए, ये हमारा बेटा, ये हमारी पत्नी, देखना यही तुझे ऐसा मार्ग कि तुझे याद रहेगा। हमारा बेटा, हमारी पत्नी यही रटता रहेगा तो कि कुछ समाज के लिए, भगवान के लिए भी करेगा। नहीं गुरुजी, हम तो हनुमान चालीसा पढ़ते, गायत्री चालीसा पढ़ते। अरे स्वार्थी कहीं का, तेरी तो अक्ल खराब हो गई है, अहंकार बढ़ गया है। हमने आप में से हर किसी का कहा है कि आप ब्राह्मण बनिए। नहीं गुरुजी, हम तो चंदा इकट्ठा कर लिया तो हमें क्या करेंगे इसका। आप आदमी तो बन पहले आप आदमी बनना सीखे। आप घटियापन छोड़िए, सुबह के शाम तक काम कीजिए, पात्रता बढ़ाइए। ऋषियों ने अपने रक्त को एक घंटे में भरा था, जिसके सीता जी उत्पन्न हुई थी। आपको भी संस्कृति की सीता की खोज करनी है। समाज के लिए, संस्कृति के लिए आप भी अपना समय, अपना पैसा निकालिए, अपना रक्त निकालिए, आप अपने आप को निचोड़िए। तो सही निचोड़ने का नाम अंगूठा दिखाते हैं, त्याग के नाम पर जिम निकालते हैं, बकवास के नाम पर, घूमने के नाम पर बिना मतलब के आडंबर बना रखे हैं। अपने आप की निचोड़िए। आप अपने को यदि निचोड़ेंगे तो फिर देख लेना आप क्या बन जाते हैं। हमने अपने आप को निचोड़ा तो देखिए क्या बन गए। अगर आपने अपने आप को निचोड़ दिया तो हमारा एक काम जरूर करना, और वह यह है कि हमारे विचार, हमारी आग तो लोगों तक पहुंचाना। हम लेखक नहीं है, हमारे लिखे शब्दों से में आगे निकलती है। विचारों की आग, भावनाओं की क्रांति की आग निकलती है। आज जनता की प्यासी, हम भी प्यासे हैं। हमारी विचारधारा की आग है, हमें आगले उगलते हैं। हम लेखक नहीं है, हमारे लेखनी में से निकलती है आग, मस्तिष्क में से निकलती है आग, हमारी आंखों में से निकलती है आग, हमारे विचारों की आग, भावनाओं की आग, संवेदनाओं की आग आप घेर घेर पहुंचाइए। आप में से हर आदमी को लाल बहादुर शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल होना चाहिए। गांधी जी के आदेश पर वह खादी धकेल पर रखकर बेचने गए थे। ईसाई मिशन का महिला ये भी घर घर जाते हैं और यह कहते हैं कि हमारा एक पैसा की किताब जरूर खरीदिए, अगर अच्छी न लगे तो कल मैं वापस ले लूँगा। ये अरे यह किताब बेचना नहीं है बाबा, मेरे विचार को घर घर पहुंचना है। आप लोगों के जिम्मे हमारा एक सूत्रीय कार्यक्रम है। आप जाइए, अपने को निचोड़िए। आपका घर का खर्च यदि एक हजार रुपये है तो निचोड़िए इसका और उसके से बचत को ज्ञान यज्ञ के लिए खर्च कीजिए। हमारी आग को विखेरे कीजिए, वातावरण को गर्म कर दीजिए, उसके ज्ञान को जला दीजिए। आप लोग जाए और अपने आप को निचोड़िए, ज्ञान घट का पैसा खर्च कीजिए। तो क्या हम अपनी बीबी को बेच दे, बच्चे को बेच दे। चुप कंजूस कहीं के ऊपर से कहते हैं कि हम गरीब हैं। आप गरीब नहीं, कंजूस है। हर आदमी के ऊपर हमारा आक्रोश है। हमें आग लग रही है और आप निचोड़ते नहीं है। इंसान को इंसान व्यक्तित्व समाप्त हो रहा है। आज शक्तिपीठों प्रज्ञापीठों जितनी बढ़ी जा रही है उतना ही आदमी का अहंकार बढ़ता जा रहा है। आपस में लड़ाई झगड़े बढ़ते जा रहे और जब भविष्य के मालिक बनते जा रहे। हम चाहते हैं कि अब पंद्रह बीस हजार में फूस से शक्तिपीठ प्रज्ञापीठ बन जाते तो हम कम से कम लोगों का राग द्वेष अहंकार तो नहीं बढ़ता। आज आप लोगों से एक ही निवेदन है कि आप हमारी आग स्वयं बिखेरिए, नौकरी से नहीं सेवा से। आप जाइए एवं हमारा साहित्य पढ़िए तथा लोगों का पढ़ाइए। और हम क्या करना चाहते, हम तो हम दो ही बात आपसे कहना चाहते हैं। पहली बात, आग को घर घर पहुंचाइए। दूसरी, ब्राह्मण एवं संत को जिंदा कीजिए ताकि हमारे प्याऊ एवं इस्तेमाल चल सके, ताकि लोगों को अपने बच्चे को खिला सके तथा उन्हें जिंदा रखे सके तथा मरी हुई संस्कृति को जिंदा कर सके। आप ग्यारह माला जप करते हैं, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यह जादूगरी नहीं है, किसी माला में कोई जादूगरी नहीं है। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि मनोकामना की मालाएं जादूगरी की माला में आग लगा दीजिए। आप मनोकामना की माला, जादूगरी की माला, आज्ञा चक्र जागृत करने की माला को पानी में बाहर दीजिए। तो क्या करे महाराज जी, आप अपने ब्राह्मण तत्व को जगा दिए, साधु को जगा दीजिए ताकि आप अपनी नाव स्वयं पार कर सके। अन्यथा हम यही कहेंगे कि शायद हमारा तप कम है, नहीं तो कही ना सकिए हम ब्राह्मण साधु मिल ही जाते। अपने आपके पास धन नहीं है तो अपनी भावनाओं, विचार, श्रद्धा तो समाज में बिखरे तो ही सकते हैं। वही बिखरे संत बनकर आपका परिचय दीजिए। संत दानी होते, संत उदार होता है। हमारा मन था कि अपने बचे हुए शेष दिनों के में ब्राह्मण तथा संत का काम अधिक से अधिक कर सको, लोगों के माध्यमावाणी से, परावाणी से अधिक से अधिक सेवा कर सको। यह हमारा मन है। मैं आपको एक ही बात कह सकता हूँ कि आप अपने निचोड़िए निचोड़िए बचत कीजिए। आपके श्रम, समय, धन और विचारणा भावना की समाज को जरूरत है, संस्कृति को जरूरत है। इस विशालता में खर्च मत कीजिए। अगर किसी में ब्राह्मण तत्व एवं संत जिंदा है तो उसे निचोड़िए, उसे आप बिखरिए दीजिए। हमने प्रार्थना की है कि यदि आप लोगों में कहीं भी किसी भी कोने में यदि ब्राह्मणत्व या संत जिंदा हो तो वह जग जाए। उपासना साधना के नाम पर आप जादूगरी बंद कीजिए। देवताओं को गुमराह करने वाली, मनोकामना सिद्ध करने वाली पूजा बंद कीजिए। साधना किसी कहते हैं आपको मालूम नहीं। आप हनुमान जी की पूजा करते हैं, संतोषी माता की पूजा करते हैं, यह मंत्र है न यंत्र है न पूजा है। आप हनुमान जी या संतोषी माता को साधते हैं, अरे पहले अपने आप को तो साधिए है ना। पर वह यह तो जादूगरी आप करते हैं, वह बदमाशी के सिवा कुछ नहीं है। अगर आप पूजा उपासना करते हैं तो ठीक है, यह आपकी मर्जी है, पर यह न तो कोई मंत्र जप है न भजन है, यह मात्र धूतगिरी है। पूजा के नाम पर यदि आप ऐसी बदमाशी करते हैं तो आपकी मर्जी, पर उससे कुछ होने वाला नहीं है। पहले आप समर्पण करना सीखिए। यह मोटी मोटी बातें थी तो हमने किसी तरफ से आपसे कह दी। हमारे गुरुजी की यही मर्जी है कि हम आप में से हर आदमी में ब्राह्मण तथा संत को जिंदा करें, और हम यही चाहते हैं कि अगर हमारे अंदर बल हो तथा आपके अंदर ब्राह्मण तत्व तथा साधु हो तो वह जिंदा हो जाए। इस विदाई के अवसर पर यदि कहकर हम आप लोगों को विदा कर रहे हैं। मित्रों, गुरुजी ने हमेशा किया है, आगे भी देते रहेंगे। शर्त एक ही है कि आप अपनी ब्राह्मणत्व तथा संत की प्रवृत्ति जिंदा करें। आप जाइए एवं अपने अपने कामों में जुट जाइए। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।